हेलो दोस्तों, मैं हूं तन्मय और स्वागत करता हूं मेरा इस YouTube channel Tanmay self creation को। तो दोस्तों आज का वीडियो में हम बात करेंगे, तो बहुत सारा सब्सक्राइबर ने मुझे कमेंट करके बताया कि जो series light हम तैयार करते हैं उसके लिए ये सर्किट क्यों लगाते हैं और ये जो ब्रिज रेक्टिफायर वाला डायरेक्ट सर्किट वो उसको क्यों लगाते हैं। तो इस वीडियो में उसको डाउट का आप क्लियर करूँगा कि ये सर्किट भी लगाने के चलता है और वो सर्किट लगाने भी चलता है। तो दोस्तों ये तो है हमारा एटी एम एम का जो light है, और बहुत एटी एम एम और फाइव एम एम के लिए जो सर्किट तैयार होता है उसके लिए भी मैं आपको कैलकुलेशन करके आज ही वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो को फास्ट से लास्ट तक देखिए अच्छे से और समझने के लिए कोशिश कीजिए। तो चलते दोस्तों शुरू करते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक सीरीज़ कनेक्शन और पैरेलल कनेक्शन का ऊपर थोड़ा डाउट आपका क्लियर करता हूँ। तो आप पहले से ही जानते होगे वो ठीक है, जो नहीं जानता इस इसको पैरेलल कनेक्शन और series light कनेक्शन तो उसको मैं बता रहा हूँ। हम जो series light तैयार करते हैं उसके लिए जो हम इसको क्यों series light बोलते हैं, पैरेलली लाइट क्यों नहीं बोलते, तो उसको पहले आप डाउट क्लियर करना चाहता हूँ। तो देखिए series light का मतलब यह है, हम जो एलईडी लेते हैं फाइव एम एम या एटी एम एम जो लाइट लेते हैं उसका एलईडी का एक पॉजिटिव रहता है और ये नेगेटिव रहता है। आप यहाँ पे भी देख सकते हो, इसका जो बड़ा वाला पार्ट है, टर्मिनल आता है लीड, ये इसका पॉजिटिव है, ये इसका नेगेटिव है। तो इसका अंदर जो देखिए कांच का अंदर एक सिल्वर कलर देख रहे हैं ना, वो एक छोटा वाला है एक बड़ा वाला है। छोटा साइड का जो जो लीड निकल रहा है इसका पॉजिटिव और ये इसका नेगेटिव। तो इसी हिसाब से आपको जो सप्लाई वोल्टेज देना होगा, मान लो कि मैं यहाँ पे सप्लाई वोल्टेज दे रहा हूँ, ये 12 वोल्ट का 12 वोल्ट का वन एम्पियर में सप्लाई वोल्टेज दे रहा हूँ, 12 वोल्ट का वन एम्पियर दे रहा हूँ। ये सीरीज़ कनेक्शन और ये हमारा पैरेलल कनेक्शन में आपको 12 वोल्ट का वन एम्पियर में सप्लाई वोल्टेज दे रहा हूँ। ये हमारा वी एस जो बोल रहा हूँ ये सप्लाई वोल्टेज है। तो सीरीज़ कनेक्शन में क्या होगा, देखिए एलईडी का जो पॉजिटिव है और एक नेगेटिव है, तो उसका कनेक्शन ऐसा होगा कि आपका वी सी सी का जो इनपुट वोल्टेज गया तो पॉजिटिव को एलईडी का पहले वाला पॉजिटिव के लगेगा, उसका जो नेगेटिव टर्मिनल दूसरे वाला एलईडी का पॉजिटिव के साथ लगेगा। ये हमारा एलईडी का पॉजिटिव और ये इसी तरह रहेगा। देखिए इसका नेगेटिव के साथ इसका पॉजिटिव, फिर दूसरे वाला एलईडी का नेगेटिव के साथ तीसरे वाला एलईडी का पॉजिटिव, ऐसे तरह कनेक्शन होगा। कनेक्शन होकर लास्ट में आपको निकलेगा ये टोटल सर्किट कंप्लीट हो जाएगा, तो हमारा एलईडी ग्लो करेगा। और ये हमारा सीरीज कनेक्शन हो गया कि पॉजिटिव के साथ नेगेटिव, नेगेटिव के साथ पॉजिटिव, ऐसे तरह कनेक्शन होगा। ये हमारा सीरीज कनेक्शन चला गया। पैरेलल कनेक्शन का मतलब वोल्टेज सेम है, करंट भी सेम है। तो पैरेलली कनेक्शन क्या करेंगे, ये सभी एलईडी को डायरेक्ट कनेक्शन होगा। ये स्टेप बाय स्टेप होके एलईडी के साथ कनेक्शन हो रहा था तो ये डायरेक्ट वोल्टेज के साथ कनेक्शन होगा। ये हमारा एलईडी का जो पॉजिटिव है नेगेटिव तो यहाँ पे ऐसे तरह रहेगा हमारा कनेक्शन। ये पॉजिटिव सभी एलईडी का पॉजिटिव एक ही साइड रहेगा, सभी एलईडी का नेगेटिव एक ही साइड रहेगा। तो वोल्टेज सप्लाई जो देंगे डायरेक्ट ये जाकर पॉजिटिव पे लगेगा, ये डायरेक्ट जाकर नेगेटिव पे लगेगा। ऐसे तरह जितना भी एलईडी लगाएंगे ये आपका ये दूसरा वाला एलईडी का डायरेक्ट नेगेटिव लगेगा और ये पॉजिटिव लगेगा। ये एक ही लाइट भी ख़राब हो जाएगा तो ये सभी लाइट जलेगा, लेकिन सीरीज कनेक्शन में एक ही लाइट ख़राब हो जाएगा तो टोटल लाइट नहीं जलेगा, क्योंकि उसी लाइट एलईडी का अंदर ये करंट और वोल्टेज जा रहा है तो इसलिए नहीं जलेगा। तो दोस्तों ये तो सीरीज और वोल्टेज, सीरीज कनेक्शन और पैरेलल कनेक्शन चला गया। उसके बाद इसका जो कंपेयर करेंगे उसका डिफरेंस क्या है, तो इसी सीरीज कनेक्शन में आपको वोल्टेज जा रहा है, करंट भी जा रहा है, पैरेलल कनेक्शन में वोल्टेज भी जा रहा है, करंट भी जा रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे वोल्टेज मान लो कि हम 12 वोल्ट दे रहे हैं, इसका इस सीरीज वाला कनेक्शन में आप, आपका वोल्टेज ड्रॉप हो रहा है। वोल्टेज ड्रॉप हो रहा है मतलब वोल्टेज डिवाइड हो जाएगा। तो आपका 12 वोल्ट जो इनपुट आ रहा है तो आपका तीन एलईडी है, तीन एलईडी के पास आपको यहाँ पे चार, चार वोल्ट, चार वोल्ट, चार वोल्ट ऐसे तरह होके डिवाइड हो जाएगा। तो हमारा वोल्टेज यहाँ पे डिवाइड होगा, डिवाइड होगा इसी सीरीज कनेक्शन में। तो दोस्तों इसका जो करंट जा रहा है यहाँ पे वोल्टेज यहाँ पे डिवाइड हो जाएगा, करंट इसका कांस्टेंट रहेगा। मतलब यहाँ पे जो वन एम्पियर का करंट जा रहा है तो यहाँ पे सभी एलईडी के पास वन एम्पियर, वन एम्पियर का करंट रहेगा, वन एम्पियर इसी तरह करंट रहेगा। तो वोल्टेज डिवाइड होगा, वोल्टेज डिवाइड होने की ये यहाँ पे चार वोल्ट रहेगा और यहाँ पे भी चार वोल्ट रहेगा और यहाँ पे भी चार वोल्ट रहेगा। इसी तरह डिवाइड हो गया हमारा टोटल सर्किट। करंट यहाँ पे कांस्टेंट, जितना एम्पियर भी देंगे वो सभी एलईडी के उसी एम्पियर जाएगा। मगर पैरेलल कनेक्शन में आपको क्या होगा, वोल्टेज वोल्टेज यहाँ पे कांस्टेंट रहेगा और उसका जो करंट डिवाइड हो जाएगा, करंट डिवाइड हो जाएगा। ऐसे देखिए सीरीज कनेक्शन में वोल्टेज आपका डिवाइड हो रहा है और पैरेलल कनेक्शन में वोल्टेज कांस्टेंट रहेगा और सीरीज कनेक्शन में करंट आपका कांस्टेंट रहेगा और पैरेलल कनेक्शन में करंट डिवाइड हो जाएगा। या इसका मतलब मैं बता देता हूँ, यह आपको 12 वोल्ट सप्लाई यहाँ पे दे रहे हैं तो 12 वोल्ट यहाँ पे जाएगा तो सभी एलईडी के पास आपको 12 वोल्ट सप्लाई मिलेगा। जितना भी एलईडी देंगे वोल्टेज आपका सप्लाई रहेगा। किंतु मगर यहाँ पे जो वन एम्पियर जा रहा है तो वो वन एम्पियर यहाँ पे डिवाइड हो जाएगा। One ampere divided by three, तीन एलईडी लगा रखा हूँ तो तीन एलईडी डिवाइड हो जाएगा। तो डिवाइड होने के आपका पास तीन सौ या साढ़े तीन सौ मिली एम्पियर का साढ़े तीन सौ मिली एम्पियर का करंट रहेगा। ये था हमारा सीरीज़ का कनेक्शन और ये था हमारा पैरेलल का कनेक्शन। तो यहाँ पे अब मुद्दे पे आता है कि जो हमारा जब कैलकुलेशन होगा series light के लिए जो सर्किट, तो उसी सर्किट हम कैसे तैयार करेंगे। तो सर्किट का कनेक्शन करने से पहले तो देखिए हमारा पास जो मिल रहा है ये वाला सर्किट, आरसी ड्राइवर वाला सर्किट, और यहाँ पे डायोड लगा रखा है और यहाँ पे पीएफ और ये कैपेसिटर रजिस्टर सभी रखा है, ये एट एम एम के लिए और ये 5 एम एम के लिए। तो बहुत सारा वीडियो में देखा हूँ कि यहाँ पे डायरेक्ट ब्रिज रेक्टिफायर लगाकर हमारा जो सर्किट तैयार होता है, जो एसी को डीसी कन्वर्ट कर देते हैं, उसके बाद रजिस्टर लगाकर उसका वोल्टेज को कमा कर देते हैं। तो उसका ऊपर मैं बताऊंगा वो क्यों करते हैं, ये भी क्यों होता है। तो ये दोनों सर्किट भी तो एलईडी जलेगा, तो हम इसे इसको क्यों यूज़ करते हैं, उसको क्यों यूज़ करते हैं। तो चलते शुरू करते हैं।
तो दोस्तों अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले यहाँ पे सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में जो बेल आइकन है उसको दबाकर ऑल वाला नोटिफिकेशन को प्रेस कर दीजिए, क्योंकि जब भी मैं नया नया वीडियो आपके लिए अपलोड करूंगा आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन बन जाए।
हम देखेंगे हमारा जो घर में आ रहा है इलेक्ट्रिक वोल्ट, ये हमारा 220 वोल्ट एसी से 230 वोल्ट एसी, इसका अंदर ही वोल्टेज हमारा हमारा आता है एसी, सभी एसी वोल्टेज आ रहा है। तो यहाँ पे जो एसी वोल्टेज आ रहा है तो हमारा जो इसको कन्वर्ट कर देंगे, कन्वर्ट कर देंगे ब्रिज रेक्टिफायर लगा देने के बाद। तो यहाँ पे ब्रिज रेक्टिफायर लगा देने के बाद हम, हम हमारा जो वोल्टेज कन्वर्ट हो जाएगा डीसी से। हमारा रेक्टिफायर का काम है कि एसी को डीसी कन्वर्ट करेगा। तो हमारा कन्वर्ट हो जाने के बाद 220 वोल्ट डीसी, 220 वोल्ट से 230 वोल्ट डीसी कन्वर्ट हो जाएगा। तो कन्वर्ट हो जाने के बाद टोटल वोल्टेज हमारा यहाँ आ गया। तो यहाँ पे हम बात करेंगे, हम जो एलईडी लगाएंगे, हम एट एम एम लगाए कि 5 एम एम लगाए, सभी एलईडी का एक रेटिंग होता है कि ये इतना वोल्टेज में चलेगा और इतना करंट में ही चलेगा। उसका ज़्यादा होगा तो एलईडी कट जाएगा और उसका कम होगा तो आपका एलईडी अच्छे से ब्लिंक नहीं करेगा। तो इसलिए आपको यहाँ पे जो एलईडी लगाना होगा उसी एलईडी का पैकेट का ऊपर आपको देखना होगा कि किस कि कितना रेटिंग पे ये एलईडी जल रहा है। तो इस साइड में भी आपको मैं दिखा रहा हूँ फ़ोटो, इसी फ़ोटो के देख लीजिए, ये भी आप यूज़ कर सकते हो। तो हमारा जो एलईडी है, हम हम यहाँ पे एट एम एम लेते हैं। तो एट एम एम का जो एलईडी आता है ये आपको 3.2 वोल्ट से 3.8 वोल्ट के आसपास आता है, ये डीसी में जलेगा। और इसका करंट जो आता है 20 मिली एम्पियर का करंट आता है, 20 मिली एम्पियर का मतलब 0.02 एम्पियर। तो इतना ही हमारा रेटिंग है। और जो मल्टी कलर आता है, जो एट एम एम या 5 एम एम का जो मल्टी कलर आता है आर जी बी वाला या आर जी और आर बी वाला, तो वो आपका जो होता है 3.8 वोल्ट से थ्री पॉइंट एट वोल्ट से three point sorry four point two volt के आसपास आता है वो जो एलईडी। तो इसका जो करंट आता है 25 मिली एम्पियर का करंट आता है। जो मल्टी फ़ंक्शन वाला एलईडी होता है उसका 25 मिली एम्पियर आता है। तो हम जो यहाँ पे सर्किट करेंगे उसका एवरेज ले जाएँगे कि इसका करंट का एवरेज हम ले जाएँगे कि 20 मिली एम्पियर और 25 मिली एम्पियर का एवरेज लेकर हमका twenty two point twenty two point five milli ampere का करंट यहाँ पे हमको एवरेज करंट हम लेंगे जो भी सर्किट बनाएँगे। तो यहाँ पे आपको जो एलईडी आपको लगाना होगा उसी एलईडी का लगाकर आपको ये सर्किट डिजाइन करना होगा। तो अच्छे से देखिए, हम यहाँ पे 50 एलईडी के लिए सीरीज बनाएंगे। तो हम पहले 50 एलईडी सीरीज़ के लिए कौन सा सर्किट यूज होगा, तो यहाँ पे भी आप तीस एलईडी भी लगा सकते हो और 20 एलईडी भी लगा सकते हो, 40 एलईडी भी लगा सकते हो। इसी कैलकुलेशन के हिसाब से आप करना होगा। तो आप खुद ही बनाकर देखिए। तो इसको देखिए पहले। पर 50 एलईडी सीरीज़ के लिए मैं क्या करता हूँ, 50 एलईडी सीरीज़ के लिए आपको टोटल एलईडी हमारा 50 एलईडी आता है। तो 50 एलईडी, एक ही एलईडी हमारा जो वोल्टेज ले रहा है 3.2 वोल्ट, तो ज़्यादा होगा तो इसके लिए यहाँ पे हम इसका मिनिमम वोल्टेज लेना होगा, 3.2 वोल्ट हम ले जाएंगे। यहाँ पे हम एट एम एम के बात करें तो 3.2 वोल्ट हम लेंगे। 3.2 वोल्ट इतना ही हमका कितना वोल्टेज चाहिए 50 एलईडी के लिए, तो पहले हम कैलकुलेट कर देते हैं। 50 into three point two volt, sorry three point two volt, एक सौ साठ वोल्ट। यहाँ पे हमारा 160 वोल्ट चाहिए, 160 वोल्ट डीसी वोल्टेज हमका चाहिए। हम हमारे पास जो वोल्टेज आ रहा है 220 से 230 वोल्ट्स, लेकिन हमको चाहिए वोल्टेज जो 160 वोल्ट। तो हमारा ज़्यादा वोल्टेज भी यहाँ पे हो गया, क्योंकि ये जो 220 वोल्ट हमारा टोटल वोल्टेज है 220 वोल्ट, हम हम 220 वोल्ट को लगाकर यहाँ पे सर्किट मेकिंग कर रहे हैं। तो 220 वोल्ट माइनस 160 वोल्ट, तो वो हमारा जो रह गया 80 वोल्ट के आसपास रह जाएगा। 220 माइनस 160 वोल्ट, तो 60 वोल्ट हमारा जो यहाँ पे कंज्यूम होगा। तो 60 वोल्ट हमारा एक्स्ट्रा वोल्टेज आ गया, 60 वोल्ट डीसी हमारा एक्स्ट्रा वोल्टेज आएगा, क्योंकि ये हमारा ज़्यादा वोल्टेज हो रहा है। ये इसको कम करने के लिए हमको यहाँ पे रजिस्टर लगाना पड़ेगा। तो रजिस्टर का जो मतलब है, it oppose the flow of current. तो हमारा जो पाथ जा रहा है, इलेक्ट्रिसिटी पाथ हो रहा है, तो वहीं पे आपका जो करंट को कम करने के लिए, को करंट को अपोज करने के लिए हम यहाँ पे रजिस्टर लगाएंगे। तो करंट अपोज होगा तो वोल्टेज ऑटोमेटिकली अपोज हो जाएगा। तो इसलिए यहाँ पे रजिस्टर यूज होता है। तो रजिस्टर यूज़ करने का उसका भी कैलकुलेशन करना पड़ेगा। तो हमारा 60 वोल्ट को कमाने के लिए हम यहाँ पे रजिस्टर लगाएंगे। तो यहाँ पे हमको क्या करना होगा दोस्तों, हमको हमारा एक फार्मूला है V equal to I R, मतलब V मतलब वोल्टेज, तो हमारा वोल्टेज और आई मतलब करंट, और उसका जो रजिस्टर है, ये जो रेजिस्टेंस का उसको लेते हैं हम आर तो V equal to I R का उसका मीनिंग क्या है? I R equal to V उस, उसका भी वैल्यू से है सेम है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, हमारा जो वोल्ट आई का मतलब जो करंट हम दे रही है, हम यहाँ पे रजिस्टर खोलना चाहिए तो हमारा रजिस्टर का वैल्यू पता चलना होगा। तो इसी फार्मूला सभी एलईडी का सीरीज़ में भी लगा सकते हो। तो आर का खोलना चाहिए तो आर यहाँ पे रहेगा और राइट साइड में आपको भी डिवाइडेड बाई वोल्टेज है, वोल्टेज डिवाइडेड बाई करंट हो जाएगा तो हमारा रजिस्टर का वैल्यू पता चल जाएगा। तो हमारा वोल्टेज रजिस्टर का वैल्यू पता करने के लिए हमारा वोल्टेज कितना है, जो ज़्यादा वोल्टेज जो हो रहा है साठ वोल्ट डीसी आ रहा है तो यहाँ पे साठ वोल्ट डीसी डिवाइडेड बाई हमारा करंट। करंट मतलब हम जो सीरीज में पहले से ही जो बता रहा था कि हमारा यहाँ सीरीज में आपका करंट कांस्टेंट रहेगा, तो हम series light तैयार कर रहे हैं तो कर, जो कांस्टेंट करंट होता है इसका जो एलईडी का कांस्टेंट करंट हम क्या लेते हैं, twenty two point five milli ampere का जो कांस्टेंट करंट लेते तो उसी करंट यहाँ पे डिवाइड होगा। तो 22.5 मिली एम्पियर ये है, तो मिली एम्पियर करंट हो रहा है, तो उसको हम एम्पियर करेंगे तो इसको हम ten to the power minus three, इसको अच्छे से याद करना याद करना होगा कि आप यहाँ पे मिली एम्पियर हो रहा है तो इसको एम्पियर करेंगे तो ten to the power minus three मतलब वन जो वन एम्पियर हज़ार मिली एम्पियर होता है, वन एम्पियर इक्वल टू हज़ार मिली एम्पियर, तो इसलिए हमको twenty two point five milli ampere आ रहा है। तो इसके लिए हम वन एम्पियर एम्पियर को कन्वर्ट करने के लिए into ten to the power minus three ऐसे इंटू कर रहे हैं। तो यहाँ पे देख लेते हैं, तो साठ volt divided by twenty two point five into ten to the power minus three, तो यहाँ पे हमारा आ गया दो हज़ार छः सौ साठ ओम, छः सौ छसठी ओम का रजिस्टर आएगा, दो हज़ार दो सौ छसठी मतलब एक ही थाउजेंड ओम जे एक ही किलो ओम। तो यहाँ पे दो हज़ार छः सौ छसठी, तो यहाँ पे two point six kilo ohm. देखिए हमारा दो हज़ार छः सौ छसठी का मतलब दो two point six kilo kilo ohm से two point seven kilo ohm का रजिस्टर यहाँ पे चाहिए, तो हमारा वोल्टेज को ड्रॉप करने के लिए। उसके बाद हम तो रजिस्टर का जो हमारा ये रजिस्टर होता है, रजिस्टर का वैल्यू हमको पता चल गया, उसका जो वाट होता है, उसका रजिस्टर के जो वाट होता है कितना वाट का हम लेंगे, तो उसी वाट को कैलकुलेशन करने के लिए यहाँ पे मैं बता रहा हूँ। वाट का फार्मूला है हमारा, ये हमारा डीसी खोल रहे हैं तो इसके लिए P equal to V I, तो हम ये जो डीसी से वाट निकल रहा है इसलिए हमारा फार्मूला है P equal to V I. अब जो यदि आप एसी से वाट कैलकुलेशन करेंगे तो उसका फार्मूला रहेगा P equal to V I cos phi. Cos phi वो तो एसी के लिए हो, हमका यहाँ ज़रूरी नहीं है। तो यहाँ पे P मतलब पावर है, तो हमारा कितना वाट जो रजिस्टर होगा यहाँ पे चलेगा। और वोल्टेज और करंट दिखाने के बाद आपको ये इंटू करेंगे तो आपका कितना वाट चाहिए वो पता चल जाएगा। तो हमारा वोल्टेज जो था टोटल हमारा जो बचा हुआ वोल्टेज यहाँ पे कितना था, साठ वोल्ट, तो साठ वोल्ट इंटू करंट, करंट जो था हमारा कितना volt, twenty two point five milli ampere का करंट था।
तो twenty two point five milli ampere तो इसको हम एम्पियर करेंगे into ten to the power minus three ऐसे इंटू करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे यदि हम इसको डायरेक्ट यहाँ पे मार देते हैं, साठ volt into twenty two point five into ten to the power minus three equal to one point three five watt. हमारा जो वाट चाहिए वन पॉइंट थ्री फाइव वाट। तो यहाँ पे देखिए तो यहाँ पे हमारा 1.35 वाट आता है। तो 50 एलईडी सीरीज़ के लिए हम 8 एम एम एलईडी series में लेंगे, जो 8 एम एम एलईडी जो यूज़ करेंगे, ये वाला जो 8 एम एम एलईडी, तो इसको हम जो यदि यूज़ करेंगे उसी हिसाब से आपको क्या चाहिए, 50 एलईडी सीरीज़ लगाने के बाद 2.7 के का रजिस्टर और उसका जो वाटेज है 1.35 का वाट चाहिए टोटल। टोटल इतना कंपोनेंट हमको चाहिए, इतना रेटिंग का, तो हमारा एलईडी लाइट ग्लो करेगा, तो series light. तो यहाँ पे आपको क्या करना होगा दोस्तों, आप यहाँ पे ले, आपको 1.35 वाट के ज़्यादा लेंगे तो अच्छा रहेगा, लेकिन उसका कम होगा तो आपका एलईडी का प्रेशर पड़ के आपका एलईडी कट सकता है। तो आप जो लेंगे 1.35 वाट का ले सकते हो। तो यहाँ पे 2.7 वाट का जो रजिस्टर है, आप डायरेक्ट भी इसको 2.7 वाट का रजिस्टर लगाकर यहाँ पे आपको वन वाट या टू वाट का रजिस्टर लगा सकते हो। तो ऐसे होकर भी आप वन के का रजिस्टर भी यूज़ कर सकते हो। वन के का आपको आपको हाफ वाट लेना होगा तो अच्छा रहेगा। हाफ वाट का मतलब ये जो रजिस्टर का भी एक वैल्यू है कि कहाँ से कितने वाट आपको हाफ वाट किसको बोलते हैं। तो यहाँ पे थोड़ा मैं लिख देता हूँ। 1.8 वाट हम जो बोल रहे हैं ये 0.125 जो वाट होता है। तो 1.4 वाट जो होता है ये हमको क्वार्टर वाट बोलते हैं। जो क्वार्टर वाट बोलते हैं, मान लो कि आप एक ही चीज़ को आप डिवाइड करेंगे तो वो चार पार्ट में डिवाइड हो जाएगा। तो चार पार्ट का जो दो नंबर पार्ट है उसको आप क्वार्टर वाट बोलते हैं। तो सॉरी ये जो हाफ पार्ट बोलते हैं वो एक नंबर पार्ट है, वो क्वार्टर वाट बोलते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये हमारा क्वार्टर वाट हो गया और यहाँ पे यहाँ पे जो 0.5 वाट हम बोल रहे हैं ये हमका हाफ वाट होता है। तो 0.5 जो होता है ये ए, हमारा यहाँ पे गलती हो गया। 1.2 जो हम बोलते हैं ये हमारा 0.5 वाट होता है, जो हम हाफ वाट बोलते हैं, जो हाफ वाट बोलते हैं यहाँ पे। और यहाँ पे हमारा जो होता है 0.25 जो वाट होता है ये हमारा क्वार्टर वाट होता है। मान लो कि हमको 100 को डिवाइड करेंगे तो 100 को वो यहाँ पे डिवाइड करेंगे 100 वाट को, 100 वाट डिवाइड करने के आपको चार हिस्से में कन्वर्ट होगा, 25 25 हो गए, 25 25 हो गए, एक से चार चार पच्चीस होगा तो हमारा 100 कंप्लीट हो जाएगा। तो इसी हिसाब से आपको ये जो 25 25 मिलकर 50 वाट हो रहा है तो यहाँ पे टोटल को हम हाफ वाट बोलेंगे। तो यहाँ पे जो 0.5 वाट का मतलब ये 25 25 जो होकर हाफ वाट। तो ये सी ओनली 25 जो लेंगे हम, इसको हम बोलेंगे कि इसको हम क्वार्टर वाट बोलेंगे। मतलब हमको जो डिजाइन होता है रजिस्टर, ये क्वार्टर वाट का होता है, हाफ वाट का होता है। तो इसी तरह आपको वन बाई फोर जो वाट है क्वार्टर वाट होता है। तो आपको यहाँ पे ए, देखो हम जो यहाँ पे रजिस्टर लेंगे ये 0.5 वाट का ये रजिस्टर हम लेंगे। तो 0.5 तो प्लस 0.5 प्लस 0.5, तो यहाँ पे वन के का रजिस्टर तीन लेंगे तो अच्छा रहेगा, वन के प्लस वन के, तो वन के वन के लगाकर थ्री के हो गया, तो आपको टू पॉइंट सेवन या टू पॉइंट सिक्स के आसपास हो गया जो थ्री के हो गया। और उसका जो रेजिस्टेंस होएगा zero point five, zero point five, one plus one point five हो जाएगा, वन पॉइंट फाइव हो जाएगा। तो यहाँ पे आपका जो रजिस्टर का वैल्यू आपको पता चल गया कि थ्री पॉइंट जो हाफ वाट का थ्री के का रजिस्टर, वन के का रजिस्टर तीन लेना होगा और थ्री के का रजिस्टर सॉरी वो जो क्वार्टर हाफ वाट का रजिस्टर लेना होगा। तो इसी तरह आपको समझ में आ जाएगा होगा, मुझे उम्मीद है। तो इसी तरह करके आपको एलईडी बनाना होगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपको लगभग सत्तरी पैंसठ या सत्तरी एलईडी सीरीज में लगाएंगे तो आपका कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि ज़्यादा वोल्टेज आपको ज़रूरत है तो हमारा जो इनपुट हो रहा है टू ट्वेंटी वोल्ट से टू थर्टी वोल्ट आ रहा है, तो इसलिए यहाँ पे आपको साठ से सत्तर एलईडी लगाना होगा। तो दोस्तों उसके बाद आपको और एक बात करना चाहता हूँ। मेरा रिकमेंडेड आपको होगा कि मैं आपको बोलता हूँ ये वाला सर्किट ना लगाइए, क्योंकि आप लगाएंगे जलेगा, ये वाला सर्किट लगाएंगे तो जलेगा, तो ये वाला सर्किट लगाएंगे तो जलेगा। ये हमारा जो इसको कैलकुलेशन हो कि उसका पीएफ का वैल्यू और कैपेसिटर रजिस्टर टोटल मिलाकर जो जितना वोल्ट, ये इसका भी जो इनपुट आ रहा है वोल्टेज, ये भी हमारा इनपुट होगा टू ट्वेंटी वोल्ट एसी, आउटपुट निकलेगा कि two thirty volt AC, sorry two twenty volt DC आएगा। इनपुट होगा टू ट्वेंटी वोल्ट एसी, आउटपुट निकलेगा टू ट्वेंटी वोल्ट डीसी। तो यहाँ पे भी हमारा इन इनपुट होगा टू ट्वेंटी वोल्ट एसी, आउटपुट होगा टू ट्वेंटी वोल्ट डीसी। तो इस सर्किट और इस साइड सर्किट का अंदर फ़र्क क्या है, तो इसको मैं डाउट क्लियर करूँगा। तो दोस्तों मैं भी बोलता हूँ ये सर्किट में आपका एलईडी जलेगा, ये सर्किट पे आपका एलईडी जलेगा, लेकिन ये सर्किट हम क्यों लगाते हैं? सर्किट में इसलिए लगा रखा हूँ, आपको मैं प्रूव करके बताऊँगा। तो मैं थोड़ा प्रैक्टिकल के ऊपर ध्यान देता हूँ ज़्यादा, तो इसलिए मैं हम तो थ्योरी थे, थ्योरी में ही है बता दिया कि तो ये सभी थ्योरी के हम कैलकुलेशन करेंगे तो या या चले ऐसे तरह चलेगा। तो प्रैक्टिकल लगाने के कुछ ख़राब भी हो सकता है, कुछ अच्छा भी हो सकता है, तो मैं आपको प्रैक्टिकली बता दूंगा। दोस्तों हमारा घर में जो हम एलईडी बल्ब जलाते हैं, तो देखिए ये वाला जो एलईडी बल्ब हम जलाते हैं घर में, इसका दोनों दोनों तरह की सर्किट आ रहा है। एक डीओबी वाला आता है और एक ड्राइवर वाला आता है।
तो ये है हमारा ड्राइवर वाला सर्किट है। तो देखिए ये हमारा ड्राइवर वाला सर्किट है, ये नाइन वाट, ये नाइन वाट का ड्राइवर वाला सर्किट है। और ये जो है ये डीओबी जो बोलते हैं हम, ये हमारा नाइन वाट का डीओबी मतलब डायरेक्ट ऑन बोर्ड, मतलब मतलब डायरेक्ट एसी से लगाएंगे तो डायरेक्ट ग्लो करेगा, इसका नीचे हीट सिंक देंगे तो जलेगा। और ये ड्राइवर वाला एलईडी का सर्किट है। तो यहाँ इसको भी लगाने के ये लाइट जलता है, इसको भी डायरेक्ट लगाने भी ये जलता है। उसका फ़र्क क्या है? लोग तो यहाँ इसका ऊपर क्यों गारंटी नहीं देते, इसका ऊपर गारंटी क्यों देता है? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ, ये जो सर्किट में कैलकुलेशन आपके करके बताया, ये सर्किट का प्रिंसिपल यहाँ पे यूज़ कर रहा है, क्योंकि यहाँ पे डायरेक्ट ये ब्रिज रेक्टिफायर, ये जो माइक्रो वाला जो ब्रिज रेक्टिफायर होता है, ये एसी से डी सी कन्वर्ट कर देगा। उसके बाद यहाँ पे जो रजिस्टर छोटा छोटा जो दोनों देखा रहा है, तो ये रजिस्टर के आपको करंट कम कर जाएगा तो वोल्टेज कम हो जाएगा, और ये आईसी आपको ऐसे तरह वोल्टेज रेगुलेटर करके छोड़ेगा, तो डायरेक्ट ये जलेगा एसी से। तो यहाँ पे हमारा जो रखा रखा है रजिस्टर और ये पीएफ वाला ट्रांसफार्मर, ये जो कैपेसिटर, ये बहुत सारा नॉन पोलर वाला जो कैपेसिटर आता है उसका वैल्यू भी अलग अलग सा है। यहाँ पे रेक्टिफायर भी लगा रखा है, यहाँ पे भी आईसी लगा रखा है, यहाँ पे भी रजिस्टर लगा रखा है, सभी यहाँ पे लगा रखा कर यहाँ पे हमारा जो आउटपुट निकल रहा है नौ वाट निकल रहा है, यहाँ पे भी नौ वाट निकल रहा है, ये भी, भी नौ वाट निकल रहा है। तो इसका फ़र्क क्या है, तो मैं आपको बता देता हूँ फ़र्क क्या है। तो ध्यान कर सुनिए, हमारा जो घर का एलईडी जो बिजली आ रहा है तो इसका वोल्टेज क्या है, टू ट्वेंटी वोल्ट से टू थर्टी वोल्ट। तो उसी वोल्टेज को हम ये जो एलईडी यूज़ करते हैं, तो यहाँ पे हम जो कैलकुलेशन लेते हैं किस वोल्टेज को लेकर कर रहा था, टू ट्वेंटी वोल्ट एसी से वह टू ट्वेंटी वोल्ट डीसी से हम कैलकुलेशन करके हमारा यह रजिस्टर का वैल्यू आ गया। मान लो कि हमारा जो वोल्टेज ज़्यादा हो गया, मतलब टू ट्वेंटी वोल्ट के टू टू थर्टी वोल्ट आ गया कि तो टू फोर्टी वोल्ट आ गया, जो डेकोरेशन वाला यूज़ करते हैं जनरेटर उसका वोल्टेज लगाएंगे तो ये आपका टू फोर्टी से two two fifty volt D C A C आ जाएगा, तो उसको कन्वर्ट हो यहाँ पे तो हो जाएगा, तो टू ट्वेंटी वोल्ट एसी आ जाएगा, टू फिफ्टी वोल्ट एसी आ जाएगा। तो उसी एसी लगे लेंगे तो इसका लिए रजिस्टर भी अलग से चाहिए। तो लाइट तो हमारा तैयार हो सकता है, टोटली कंप्लीट हो गया है। तो हमारा जो रेटिंग है टू ट्वेंटी वोल्ट एसी, तो हमको to two forty volt AC देंगे तो हमारा लाइट ख़राब हो सकता है। मैं मना नहीं करता हूँ कि इसी सर्किट में एलईडी जलेगा, नहीं जलेगा, तो ये जलेगा, मैं बोलता हूँ कि ये जलेगा, लेकिन ये आपका आ, का किसी के मान लो कि हमारा ज़्यादा वोल्टेज आ रहा है या कम वोल्टेज आ रहा है, ये एलईडी हमारा ख़राब हो सकता है, ये जो series light होता है ख़राब हो सकता है। मान लो कि हमारा टू ट्वेंटी के वोल्ट टू थर्टी या टू फोर्टी वोल्ट आ गया, तो इसको प्रोटेक्शन करने के लिए कोई भी यहाँ पे लगा नहीं रखा है हमारा जो सर्किट का कंपोनेंट, तो उसको ये वाला सर्किट देखिए, ये अभी आपको ज़्यादा वोल्टेज आ जाएगा तो ये भी ख़राब हो जाएगा। हम हम भी यूज़ करते हैं, यहाँ भी ख़राब हो सकता है, यहाँ भी ख़राब हो जाएगा। तो उसके यहाँ पे स्लो लो वोल्टेज आएगा, मान लो कि 150 वोल्ट 160 वोल्ट आ जाएगा तो एसी वोल्ट ये बहुत ही कम रोशनी देगा। तो इसको, ये जो प्रॉब्लम को हम ख़त्म करने के लिए ये वाला सर्किट लगा रखा है, क्योंकि यहाँ पे जो रजिस्टर आएगा इसका करंट को कम कर देगा। ये जो कैपेसिटर हम लगा है, कैपेसिटर का मतलब होता है ये वोल्टेज को खुद ही रखता है, उसके बाद उसको एक पर्टिकुलर वोल्टेज छोड़ देता है उसको जो एलईडी को। जितना एलईडी वोल्टेज एलईडी जितना वोल्टेज चाहिए उसी वोल्टेज के हिसाब से ये छोड़ देता है। इसलिए हमारे यहाँ ज़्यादा वोल्टेज आया या कम वोल्टेज आया, इसको स्टेबलाइजर जैसा काम करता है। हमका या ज़्यादा वोल्टेज आया या कम वोल्टेज आया, हमारा एलईडी एक ही प्रॉपर वोल्टेज में ग्लो करेगा, इसलिए हम यहाँ पे कैपेसिटर लगा रखा है। तो ठीक वैसे तरह हमारा जो एलईडी series light तैयार होता है, ये तो हमारा था नाइन वाट का एलईडी डीओबी वाला था, ये एक डीओबी वाला और ये ड्राइवर वाला। तो इसी हिसाब से हम यहाँ पे जो सर्किट यूज़ करते हैं कैपेसिटर वाला और पीएफ वाला, तो उसी प्रिंसिपल के लेकर हम तैयार करते हैं। तो आप अभी बताएंगे तीस एलईडी के लिए ये सर्किट कैसे यूज़ करेंगे, तो उसके लिए जो कैलकुलेशन होने के रहा था वो बहुत ही उसका एजुकेशन <laughs> बहुत अलग है। तो इसलिए हम जो टोटली सर्किट तैयार होता है, ये आपका एटी एम एम का सर्किट है। ये एटी एम एम सर्किट के आप लगाएंगे तो पचास से साठ एलईडी इसको सीरीज में लगा सकते हो। एटी एम एम का पचास से कम होगा तो आपका एलईडी कट सकता है और ज़्यादा होगा तो अच्छा रहेगा। पचास से साठ एलईडी आप यूज़ कर सकते हो और साठ से ज़्यादा करेंगे इस सर्किट का ऊपर प्रेशर पड़ेगा। तो इसका जो डिज़ाइन हो रहा था ये पचास से साठ एलईडी एटी एम एम का सीरीज लगा सकते हो। उसके बाद ये जो ये जो हमारा पीएफ लगा कर ये जो रजिस्टर लगा रखा है ये हमारा फाइव एम एम के लिए। तो बहुत सारा मुझे कमेंट करके बताया कि ये सर्किट के आप क्या क्या जला सकते हो, तो यहाँ पे नोट कर दीजिए थोड़ा। इसी फाइव एम एम का सर्किट के सर्किट में ये फाइव एम एम और एट एम एम का सर्किट में डाल चुका हूँ, उसी वीडियो पहले देख लीजिए। उसके बाद आपको चाहिए क्या क्या चीज़ ले जाए। तो फाइव एम एम का जो ग्रीन कलर होता है, ब्लू कलर होता है और वाइट कलर होता है, फाइव एम एम का जो फाइव एम एम सर्किट के लिए मैं बोल रहा हूँ, फाइव एम एम के लिए आपको green colour, blue colour, white colour आपको पचास से साठ एलईडी सीरीज़ में लगाना होगा, सीरीज़ में लगाना होगा। तो उसके लिए जो रेड कलर आता है और पिंक कलर आता है उसी को आपको पंचावन से साठ एलईडी सीरीज़ में लगाना होगा। तो हो गया। उसके बाद फाइव एम एम का आता है, आर जी एक आता है और आर बी एक आता है। तो आर जी और आर बी के लिए हमको जो चाहिए आप पचास से साठ एलईडी सीरीज़ में लगा सकते हो, आर जी और आर बी। और उसके बाद रहा आर जी बी का, R G B L E D जो फाइव एम एम का आता है उसी के लिए आपको यहाँ पे पैंतालीस से साठ एलईडी लगा सकते हो, क्योंकि ये जो हमारा आर जी बी का वोल्टेज आ रहा है हमारा लगभग two four point two volt आता है, तो हम यहाँ पे साठ करेंगे तो दो सौ बावन वोल्ट आ गया। तो साठ वोल्ट हम यूज़ कर नहीं कर सकते तो पचास से पंचावन एलईडी यूज़ करेंगे तो आपको अच्छा रहेगा, क्योंकि अच्छा से रोशनी देगा, अच्छे से ग्लो करेगा, उसको अच्छे से फ़ंक्शन होगा। तो पैंतालीस से पंचावन एलईडी इसको लगा सकते हो। तो आप चाहते हो कि उसके कम एलईडी लगाएँगे तो ये फार्मूला आप यूज़ कर सकते हो। तो आप एक स्क्रीनशॉट ले जाओ, मैं आपको बता देता हूँ, अच्छे से देखो और ये स्क्रीनशॉट आपको यूज़ कर सकते हो। जो भी एलईडी आप सीरीज़ बनाना चाहता हूँ, पचास एलईडी सीरीज़ बनाना चाहता हूँ, ये वाला सर्किट लगाओ, मेरा हिसाब से आपको सही रहेगा, क्योंकि ये लास्टिंग करेगा, बहुत दिन लास्टिंग करेगा। ज़्यादा वोल्टेज आएगा तो हमारा एलईडी ग्लो करेगा, कम वोल्टेज आएगा तो एलईडी ग्लो करेगा। तो इसलिए हम ये सर्किट लगा रखे हैं। तो इस सर्किट का वीडियो देख लीजिए, कनेक्शन कैसे हो रहा है, कौन कौन सा कंपोनेंट चाहिए। Eight M M, five M M को नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा कि उसका लिंक क्या है, तो उसको भी देख लीजिए। और उसका कम करना चाहते हो तो ये वाला सर्किट लगाइए, आपको ठीक रहेगा। तो इसी तरह था हमारा वीडियो। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हमारा जो एलईडी ग्लो हो रहा है, जो बहुत सारा कमेंट नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। सौ एलईडी सीरीज, सौ एलईडी सीरीज़ का आ, सीरीज़ का मतलब सौ एलईडी सीरीज़ करेंगे, वो पैरेलल करेंगे, वो उसी वीडियो में बताऊंगा। तो हमारा सौ एलईडी वाला जो सर्किट तैयार कैसे करेंगे और सौ एलईडी series light कैसे बनाएंगे, तो नेक्स्ट वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों देखिए उस वीडियो को, थोड़ा वेट कीजिए, मैं दो तीन दिन में वीडियो डाल दूंगा, उसी वीडियो को देखिए। और दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। तो आपको कोई डाउट है इस कैलकुलेशन का ऊपर मुझे कमेंट करके बताना। आप वीडियो को अच्छे से समझने के लिए कोशिश कीजिए। तो आपको अच्छा लगा तो एक लाइक कर दीजिए। और दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you दोस्तों।